मुझे गर्व है मेरी पार्टी के पास दिलीब घोष जैसे अध्यक्ष है आज पार्टी को जिताने के लिए पिछले कई वर्सों से दिलीब घोष न जैन की निंद सोये है न दीदी की धमकियों से डरे है उन पर अनेख हमने हुए उनको मौत के खाट उतार दे की कोचिते हुई लेकिन वो बंगाल के उजबल भविश्का पर लेकर के चल पड़े और आज पूरे पंगाल में नई उर्जा भड़ रहे हैं और इसलिए मैं कह रहा हूं कि इस पार बीजे पी सरकार 50-55 मिनिट के लिए वाट्शेप डाउन हो गया फेस्बुक डाउन हो गया इंस्ट्राग्राम डाउन हो गया लोग अधीर हो गए चिंता में पड़ गए सबके मन में सवाल खड़े हो गए पचास-55 मिनिट के लिए हुआ था लेकिन सबको जोरा था क्या हो गया लेकिन भाईयों बहनों दुनिया में तो पचास-55 मिने ये सोशल मिडिया कि कुछ चीजे डाउन हो गई यहां पंगाल में तो पचास-55 साल से विकास ही डाउन हो गया है विश्वास ही डाउन हो गया है सपने ही डाउन हो गये है संक्यल्प भी डाउन हो गये है मैं आपकी अधिर्तात समझ सकना हूँ मैं बंगाल के लोगों को आश्वस्त करता हूँ कि आप दीदी को लोगतंत्र को कुछलने नहीं दिया जाएगा पुलीस और प्रशासन को भी याद रखना चाहिए कि सम्विधार और लोगतंत्र की मर्यादाउचे बढ़ा कुछ नहीं होता है आगेर निर्वाचन गुलीते दीएमसी जाग करतो एबार हो बेला आपनारा आश्वस्त सागोर सबाई एद संगे रखे दाडार निर्वायत भोटेर पस्चिम बंगलार एदीद भिरिये आणार जन्यों अम्बरा बज़ परिकार